हेलो दोस्तों स्वागता आपके मेरे YouTube चैनल हर्टी चैनल हर्टीप सैनि कैथल में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं PVC Scroll Sealing के बारे में PVC आतीं कितना करद चाए like का अपने देखा। और कहई से पूछाओगा और कोई इसकी बोलत पचास सबसे पहले हमको किसी भी सीलिंग को करने के लिए समान चाहिए पहले मैं आपको समान दे बता दे तो हमने कैसे में कैसे लिकी ह WAIT जो हमारा मेंनेरी होता बीचिमे गच में जो BASE सी सीट होती है उसके निचे लिक ने hupe सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि अगर हमारे रूम का साइज 9 by 8 एक 9 फीट की इसके लिए आपकी 52 पे तो इसकी आई आपकी 52 पे ऐसे ही सेम अगर हम 10 बाइद 10 का रूम लेके चलें और उसमें सिंगल सीलिंग करें सिंगल सीलिंग में आपको दिखा देता हूं जिसमें हमारा चारो तरफ पट्टा नहीं लगता है कंप्लीट से लिग में लिखे तो उसका खर्चा हें आपका देन्सरों चतना है। च्छहचार से अठाण में सुरक्वी और ये दोस्तों सीलिंग साइज एक ही है आपका कमरे का साइज एक है लेकिन उसमें खर्चा फरक आगे और ये दुन्यों दोस्तों जो खर्चा है वह आपका है नोर्मल डिजाइन के साथ अगर आप इसमें हैवी डिजाइन करवाते हो तो उसके आपको प्लस अलग से देने परेंगे उसका चार्ज एक्ष्टर होगा वह कितना खर्चा होगा वह आपके डिजाइन पर करता है उसके बाद दोस्तों मैंने एक एक्जैम्पल और लिया है अगर मान की चलो आपके कमरे का साइज 12 भाई 12 का है और तो उसमें हमको क करने के लिए हम यहां पर दो साइड का पट्टे देंगे जैसे कि आप देख सकते हैं फोटो में पी बैक साइड में इस पट्टे देने के बाद हमारा जो खर्चा आता है बारा बाई बारा का वह आता है 9000 पे एक सीलिंग का और लेकिन अगर हम इसी कमरे की साइज को हम चा बाइट ने में उसका कितना खर्चा आता है तो अब हम यह निकालना चाहें किसका कितना स्केर फीट करचा अगर हम सक्रफिट में निकाले तो चली दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले हम निकालते है नोव बाई आँख की अगर हम नोव आइज कर देखी हैं यहां पे द खर्चा आता है अगर इसी कम रेक साइज को अठाण में सो रुपे खर्चा आता है अगर आप यहां पर हैवी डिजाइन बनवाते हो तो यह खर्चा और भी प्लस हो सकता है यह मैं नूर्मल डिजाइन के लिए बात कर रहा हूं मैं आपको बता दूए कि नौर्मल डिजाइन कौन से होते हैं और हैवी डिजाइन कोंसे होते हूं उनका क्या खर्चा होता है अगर आप वो देखने चाट इसकी वीडियो जल्दी आने वालब यह तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वीडियो को लाइक कर दिजिए तो अगर अब नेक्ट हम चलते हैं बार बार के कमरे में जिसमें हमने दो साइड का पूडर दिया है तो उसका खर्चा आ गया है दोस्तो हमारा अगर हम 9000 को 144 से बाग देते हैं तो आ गया 62.5 एंगी बांश्ट टियुर्पे स्केर फीट कर चाप के यहां पर देखने को मिल ज और यहां पर भी आपको फरक देखने को मिल जाएगा और यह दोस्तों जो मैंने यहां पर खर्चा बताया है यहां पर हमने जो बेस की सीट लिए वह सिल्वर लाइन यानिकी सबसे लाइट वेट के लिए और जो जो हमारा रोइल क्वालिटी में आती है अगर आप इसको सा सब में प्लस हो जाएगा ठीक है दोस्तों और यह मुझे लगता है कि आपको अंदाजा हो गया होगा कि कि इसका क्यों फरक होता है और इसके साथ साथ दोस्तों अगर मैं इसमें कुछ देखने वाली बात है कि इसमें से अलग आपको क्या-क्या पे करना पड़ेगा जो इस कि यह इसका भी आपको चार्ज अलग से देने पड़ेगा क्योंकि उसमें आपके लेबर बहुत ज्यादा लग जाती है लगता जो होटा है तो इसलिए जो भी इसमें आपको इल्रेक्टिकल चार्ज आऊ-था लग देने पड़ेगा दोस्तों इसमें घोड़ी और जो चार को ही प्रवाइड करवाने पड़ती है या आपके घर पे हो तो वह भी चल जाएगी तो दोस्तों मुद करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी अगर आपको इन्फोर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजीगा और चैनल को सब्सक् जल तब तक जय हिंद जय बारत